नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, NIFTY BABA चैनल पे आपको कल ही बता दिया गया था कि मार्केट ऊपर की ओर जाएगी। हालांकि सारे जो साइन मिल रहे थे वो नेगेटिव थे। हालांकि सुबह भी टेलीग्राम चैनल पर भी मैंने यही कहा कि मार्केट ऊपर जाएगी, क्योंकि टेक्निकली मार्केट का ऊपर जाना बनता था। मैंने कल भी बताया था, क्योंकि कई ऐसे स्टॉक्स थे जो 200 एमा पे थे और वो उसके नीचे जा ही नहीं सकते। और मैंने ये भी कहा था मुझे कितने स्टॉक दिखाई दे रहे हैं और वो स्टॉक ही मार्केट को ऊपर ले जाएंगे। तो वही हुआ, स्टॉक्स काफ़ी गिर चुके थे तो उन्होंने ऊपर जाना ही था, तो वो ऊपर गए। बहाना ये मिल गया कि बॉन्ड यील्ड थोड़ी सी कम हुई, हालांकि बॉन्ड यील्ड अभी भी वही है जहां थी 1.7 के पास। तो अब हम आगे बढ़ते हैं बैंक निफ्टी पर और निफ्टी। अब निफ्टी में देखिए, निफ्टी में जैसा कि कल बताया था कि 14,540 के ऊपर कॉल लेनी है और 14,500 की कॉल जो काफ़ी ऊपर 14,735 तक गई, 200-300 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। और नीचे 14,436 के नीचे मैंने कहा था पुट लेनी है, तो वो भी पुट का भी फ़ायदा हुआ हमें। 14,470 के नीचे ली, 14,470 के नीचे मैंने कहा था कि पुट लेनी है और वहाँ से भी हमें फ़ायदा हुआ। 14,345 तक गई निफ्टी और ऊपर भी हमें फ़ायदा हुआ। 14,570 के ऊपर भी जो मैंने कहा था कि कॉल लेनी है, वो उधर भी फ़ायदा हुआ। तो इस तरह से जो NIFTY BABA चैनल के दर्शक हैं वो हमेशा बेनिफिट में रहते हैं, हमेशा फ़ायदे में रहते हैं। और जो दर्शक हमारे साथ आज अभी इसी वक्त जुड़े हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आपको रोज़ की रोज़ नॉलेज मिल सके और आपको पता चल सके कि कैसे ट्रेड की जाती। तो बैंक निफ्टी में भी वैसे ही हुआ, कुछ कहने की जरूरत नहीं है। हमने कहा था कि double three nine seven three के नीचे पुट लेनी है तो ली, और ऊपर हालांकि मैंने कहा था कि चौंतीस छः सौ पचास के ऊपर जाए तभी कॉल लेनी है, तो अभी बैंक निफ्टी में थोड़ा फ़र्क है, तो वो लेवल अभी आया नहीं। तीन स्टॉक्स मैंने दिए थे। पहला था S C L tech. S C L tech जो मैंने कहा था कि 930 पे लेना है, तो गैप अप ओपनिंग हुई इसमें 953 पे मिला और 965 तक का टारगेट हमें एग्जैक्टली मिला। जो दूसरा स्टॉक था वो था सिप्ला। सिप्ला को 750 से बाय करना था और 766, 16 पॉइंट का प्रॉफिट हमें इससे हुआ। H D F C life seven six seventy five से लिया, 689 तक ये ऊपर ही बंद हुआ। तो इस तरह से इसमें भी हमें, हमें, अ, तकरीबन 14 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। इस तरह तीनों स्टॉक से हमें 30-40 पॉइंट का प्रॉफिट आराम से हुआ। तो कल के लिए फिर से H D F C life ही रहेगा। ये आपने देखा होगा कि वहीं पे क्लोज हो गया, बिल्कुल भी वहाँ पे बिकवाली नहीं आई, ये और ऊपर जाने के संकेत दे रहा है। तो 686 के आसपास मिले तो बाय कीजिए, 675 के आसपास मिले तो बाय कीजिए। वैसे भी लॉन्ग टर्म के लिए भी ये अच्छा है, H D F C life मैं लॉन्ग टर्म के लिए रिकमेंड करता हूँ, अगर किसी ने लेना तो ले सकते। तो सेवन डबल जीरो और सेवन जीरो फोर तक के हमें टारगेट monday को मिल सकते। जो दो स्टॉक दूसरे जो मैं लेकर आया हूँ वो है J S W steel. J S W steel को फोर थर्टी फोर के आसपास बाय करना है या फोर फोर्टी सिक्स के ऊपर बाय करना है। स्टॉप लॉस आपने चार से पाँच पॉइंट का ही रखना है और टारगेट ऊपर रहेगा 458। और जो तीसरा स्टॉक है वो है इंडस टावर। इंडस टावर को आपने 257 के आसपास बाय करना है और अगर 261 के ऊपर मिले तब भी बाय करना है। 266 और 276 के टारगेट रहेंगे। तो ये हैं तीन स्टॉक्स। और अब बताते हैं बैंक निफ्टी। अब बैंक निफ्टी में क्या करना है, देखिए बैंक निफ्टी में असली जो बाइंग आएगी वो चौंतीस छः सौ पचास के ऊपर ही बन बनती है और अभी थोड़ा और वेट करना चाहिए। जैसे ही ये three four six four six के ऊपर निकले तभी इसमें बैंक निफ्टी को बाय करना है। टारगेट चौंतीस नौ सौ, three four nine double zero, three five zero six five, three five three five eight और थ्री फाइव सिक्स जीरो टू तक के हमें monday को मिल सकते हैं। अब बैंक, बैंक भी बहुत ज़्यादा बुलिश भी है। और अब पढ़ते हैं हम, अब पहले थोड़ा पुट के बारे में बता देते हैं। इसमें पुट आपने लेनी है तैंतीस चार सौ पचास के नीचे। अगर तैंतीस चार सौ पचास टूटे तभी पुट लेनी है और नीचे का टारगेट वही तैंतीस एक सौ सत्रह double three double one seven का रहेगा और ऊपर की ओर जो टारगेट है वो मैंने आपको बताई दिया है थ्री फाइव सिक्स डबल जीरो के। और अब हम बढ़ते हैं निफ्टी की ओर। देखिए इंडिया विक्स 19.99 काफ़ी अच्छी पोजीशन में है, वॉलेटिलिटी काफ़ी कम है और आराम से आज भी आपने देखा होगा कितने आराम से ट्रेडिंग हुई है, कोई ऐसी हड़बड़ नहीं थी कि हाँ ऊपर जाएगी नीचे जाएगी। अगर ऊपर जा रही तो ऊपर, नीचे जा रही नीचे। तो वन नाइनटीन पॉइंट नाइन नाइन जो वॉलेटिलिटी होती है इसका बहुत फ़ायदा। तो उसके बाद पुट कॉल रेशियो जो है निफ्टी 1.20 ये भी बुल्स के फेवर में है। और अगर F I D I data देखें तो दोनों ने जमकर बाइंग की है, दोनों ने कैश में एफ आई ने 1400 करोड़ की और डी आई ने 560 करोड़ की बाइंग। तो अब हम आते हैं ऑप्शन चेन पर और ऑप्शन चेन में देखें तो चौदह सात सौ पे अच्छी पुट राइटिंग हुई है, चौदह लाख बावन हज़ार, तीन लाख उनानवे हज़ार इसमें ऐड हुए हैं, चार लाख पुट राइटर इसमें ऐड हुए हैं, जबकि कॉल राइटर सिर्फ दो लाख तीस हज़ार ऐड हुए हैं। तो चौदह सात सौ के ऊपर ही निफ्टी के बने रहने की संभावना है। चौदह सात सौ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनती जा रही है ऑप्शन चेन के हिसाब से। और ऊपर अगर रेजिस्टेंस देखें तो कहीं पर भी कॉल राइटर नजर नहीं, देखिए चौदह आठ सौ, चौदह नौ सौ, पंद्रह हज़ार, कहीं पर भी पंद्रह एक सौ, और अगर देखें तो यहाँ पंद्रह दो सौ पर जाकर कहीं थोड़ा बहुत कॉल राइटर नज़र आ रहा है, वो भी तेईस लाख ही है, वो कोई तीस बत्तीस लाख वाली कोई डाटा नज़र नहीं आ। तो इससे पता चलता है कि मार्केट पूरी तरह खुल चुकी है। क्यों खुल चुकी है? अब नीचे की ओर देखें कोई ख़ास पुट राइटर भी कहाँ पे आ रहा है, सिर्फ चौदह पाँच सौ पे नज़र आ रहा है और उसके आसपास कहीं कोई ज़्यादा पुट राइटिंग इतनी अच्छी नहीं हुई है जो हम कहेंगे तीस बत्तीस लाख की पुट राइटिंग हुई। तो इस तरह से मार्केट पूरी तरह खुल चुकी है। खुल इसलिए गई है कि बॉन्ड यील्ड का कुछ नहीं पता किधर की ओर घूम जाए, और ऊपर की ओर गई तो मार्केट नीचे गिर जाएगी, या नीचे की ओर गए तो मार्केट ऊपर चले। तो इसलिए लोग डरे हुए हैं, ऑप्शन चेन ये शो कर रही है। और बाकी जो मैंने बताया था कि स्टॉक्स काफ़ी गिर चुके थे तो स्टॉक्स ही मार्केट को ऊपर लेकर, तो इसमें कोई वो नहीं था कि कोई सेंटीमेंट बन गया या कोई बाहर से कोई न्यूज़ आ गई, तो इसलिए ये हमारे इंटरनल जो थे रीज़न उसकी वजह से मार्केट ऊपर आई। तो अब आगे, अब टेक्निकल चार्ट पर चलते हैं। तो टेक्निकल चार्ट पे जाने से पहले मैं ये बता दूं कि आपको जो दो तीन चीज़ें दिमाग में रखनी है वो ये कि कोरोना वायरस के केसेस भी बढ़ रहे हैं और दूसरी तरफ बॉन्ड यील्ड काफ़ी हाई है अब हमारे इंडिया की भी, और तीसरा आपने ये भी ध्यान रखना है कि क्रूड की क्या पोजीशन, अगर क्रूड फिर से महंगा हुआ तो फिर से प्रेशर हमारी मार्केट पे रहे। सुबह मैंने जैसे बताया था कि क्रूड काफ़ी सस्ता हुआ है, तो ये भी मार्केट के ऊपर जाने का एक बहुत बड़ा कारण। तो अब आपने ये ध्यान रखना है, इन चीज़ों को आपने माइंड में रखना है, इससे कोई इम्पैक्ट अभी नहीं पड़ना, इम्पैक्ट तो पड़ेगा, हालांकि ऊपर के जो लेवल है वहाँ पर रेजिस्टेंस आएगा, तो जो रेजिस्टेंस आएगा वो हम, हमें मिलेगा चौदह नौ सौ पचास। चौदह नौ सौ पचास जैसे ही आए तो आपने अपना प्रॉफिट बुक करना है, ये बात का ध्यान रखना है। चौदह नौ सौ तीस, नौ सौ पचास के आसपास, हालांकि चौदह नौ सौ जैसे ही आए तो अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए। और हालांकि अब अगर चौदह सात सौ पच्चीस के ऊपर मार्केट खुले तो आपने चौदह सात सौ की कॉल लेनी है और स्टॉप लॉस रहेगा चौदह छः सौ अस्सी, one four six eight zero का स्टॉप लॉस रखिए और कॉल लेनी है one four seven double zero की, टारगेट रहेंगे one four eight three nine, one four nine double zero और वन फोर नाइन थ्री जीरो और वन फोर नाइन फाइव जीरो। मैं इतना ही बोलूँगा, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि यहाँ पर एक बार मार्केट रुकेगी, क्योंकि इतनी भी कोई बुलिश व्यू नहीं है, क्योंकि कुछ स्टेटों में कोरोना वायरस के केसेस बढ़ रहे हैं तो कहीं से भी प्रेशर आ सकता है। और दूसरी तरफ बॉन्ड यील्ड भी बढ़ रही है। तो अगर पुट लेनी है, पुट कहाँ बनेगी, वो बनेगी चौदह छः सौ अस्सी के नीचे, वन फोर सिक्स एट जीरो के नीचे आपने पुट लेनी है। और थोड़ा सा मैं वो भी बता दूं आपको, ये देख आज जो मार्केट रुकी है वो एग्जैक्टली फिफ्टी डेमा पे आके, ये ध्यान दीजिए वन फोर सेवन फोर एट। तो इसलिए आपने जो कॉल लेनी है वो चौदह सात सौ पचास के ऊपर ले तो ज़्यादा सेफ रहेगा, यानी फिफ्टी डेमा के ऊपर ही लो तब ज़्यादा सेफ रहेगा और ऊपर भी सौ डेढ़ सौ पॉइंट मिल सकता। नीचे की ओर ट्वेंटी डेमा जो है, ओ सॉरी, जो ऊपर की ओर ट्वेंटी डेमा है वो है चौदह नौ सौ पर। तो तभी मैं कह रहा हूँ कि चौदह नौ सौ ही पर ही अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है। फिफ्टी डेमा से ट्वेंटी डेमा तक की छलांग लग सकती है वन फोर सेवन फोर एट से वन फोर नाइन जीरो। और अगर चौदह छः सौ अस्सी टूटा तो नीचे की ओर के लेवल फिर से खुल जाएंगे और फिर नीचे चौदह छः सौ पैंतीस, चौदह छः सौ बीस, चौदह पाँच सौ सत्तर और चौदह पाँच सौ चालीस, चौदह पाँच सौ चालीस पर आकर आपने अपनी पुट पे प्रॉफिट बुक कर लेना। पुट जो लेनी है वो आपने चौदह सात सौ की पुट लेनी है और स्टॉप लॉस रहेगा चौदह सात सौ पच्चीस, और जो कॉल लेनी है ऊपर की ओर उसका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो चौदह छः सौ अस्सी। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।